चलिए ध्यान दीजिए आप बोर्ड पे, बोर्ड पे ध्यान दीजिए। बोर्ड पे क्या है? Residential status H U F. सबसे पहले सर huf समझना होगा क्या होता है। huf क्या होता है? एक फैमिली मेंबर होता है। मान लेते हैं फैमिली मेंबर से मतलब क्या है सर, एक कोई भी मान लो आप फॉर एग्जांपल कोई भी आपका एक घर है, इस घर के अंदर अगर हम मान लें जो मेंबर है, ये मेंबर एक ही काम में लगे हुए हैं और इस मेंबर जो एक काम में लगे हुए हैं एक घर के अंदर, इनके अंदर बोलते हैं ना जॉइंट फैमिली, सुना है नाम जॉइंट फैमिली, तो वही जॉइंट फैमिली को ही हम क्या बोलते हैं, huf। इसके अंदर सिर्फ हिंदू पार्टिसिपेट कर सकता है, सिर्फ हिंदू। इसके अंदर आपको अगर इस huf का अगर आपको मेंबर बनना है ना तो शर्तें हैं कुछ, या तो कंडीशन नंबर वन, आपको अगर कोई फीमेल है तो यहां के किसी भी मेल से शादी करोगे। मान लेते हैं इस huf का नाम है, मैंने मान लिया इस huf का नाम है A B H U F, A B H U F, ये एक हमारा ऑर्गेनाइजेशन है। मैंने सिंपल सी बात करी, मैंने इनको बता दिया है। वीडियो लैग हो रही है, आप इंटरनेट चेक करिए, मेरी तरफ से बिल्कुल ओके है, मैं अभी डाउट नहीं लूंगा, मेरी तरफ से बिल्कुल ओके है। एक बार आप एप्लीकेशन क्लोज करके चालू करिए। बाकी बच्चों का भी वीडियो लैग हो रहा है तो बता दीजिए आप। और भी काफी सारे बच्चे हैं, अगर कोई किसी बच्चे का स्मूथ चल रहा है तो बता दीजिए ताकि मैं आगे कंटिन्यू करूं। लैग हो रही है तो एक काम करते हैं कि मैं एक मिनट मैं चेक कर लेता हूं। अब ठीक है, ठीक है, चलो अब ठीक हो गया, बच्चे कह रहे हैं। चलिए, तो मैं क्या कह रहा था, मैं क्या कह रहा था, ध्यान देना, इधर ध्यान देना। मैं क्या कह रहा था कि ये देखो समझना बहुत जरूरी है। हाँ जी, मैं क्या कह रहा था समझिए कि जो ये huf है, huf का मतलब जॉइंट फैमिली हो गया। जॉइंट फैमिली में मान लेते हैं एक ए बी फर्म है। अगर सर ए बी फर्म है तो ए बी फर्म के अंदर मान, आप मान लो कि इसके जो ये सारे हैं ना, ये जितने भी हैं, इनको हम बोलते हैं मेंबर।
इनको क्या बोलते हैं हम? अगर कोई भी फीमेल इसके अंदर मेंबर पार्टिसिपेट करना चाहती है तो किसी भी मेल से यहाँ पे शादी करेगी तो ऑटोमेटिकली इसकी मेंबर बन जाएगी। अगर किसी मेल की बात करें यहाँ पे बनना चाहता है तो उसके लिए उसको इसी फैमिली में बॉर्न होना पड़ेगा, तभी बन सकता है। ठीक है। अगर तीसरा कंडीशन, अगर मान लेते हैं कोई बच्चा लीगली अडॉप्ट कर लिया गया, लीगली पूरे पेपर डॉक्यूमेंट के साथ, तो भी इसका मेंबर वो बन सकता है। मान लेते हैं कोई इसमें गर्ल्स है, उसकी शादी हो जाती है, तो अगर कोई भी फीमेल है, मान लेते हैं ये हमारी कोई भी फीमेल है, अगर उसकी मैरिज हो जाती है तो ऐसे सिचुएशन में वो इस huf की मेंबर नहीं रहेगी, हट जाएगी। ठीक है। अब मुद्दे की बात होती है, जब सर ये huf है ना, तो इस huf के अंदर एक व्यक्ति बड़ा भी होगा जो इन सभी को कंट्रोल करके रखता है। ठीक है, इस huf में एक ऐसा व्यक्ति भी होता है जिसकी सबको, जितने भी छोटे-छोटे व्यक्ति हैं, इन सभी को इसकी बात माननी पड़ेगी, यानी जिसे हम गार्जियन बोलते हैं नॉर्मली जॉइंट फैमिली में। तो ये होगा हमारा एक व्यक्ति। अब इस व्यक्ति को हम मेंबर का नाम ना देके, क्योंकि बड़ा व्यक्ति है तो अलग से स्टेटस देते हैं जिसको बोलते हैं कर्ता। कर्ता, ये हिंदी वर्ड, इंग्लिश वर्ड, जो भी वर्ड समझो, इसे कर्ता ही बोला जाएगा। बिल्कुल, अक-, अगर आप इंग्लिश में भी स-, थ्योरी लिखेंगे वहां पे कर्ता ही लिखना है। कुछ बच्चे सोच रहे होंगे हिंदी वर्ड है कर्ता। अब सर मुद्दे की बात है, हमें इस huf A B का residential status निकालने को बोला जाएगा। वैसे प्रैक्टिकल क्वेश्चन बहुत रेयर है पूछा जाए, थियोरेटिकल आता है कि huf का residential status निकालिए। तो residential status निकालने के लिए हमारे पास अभी तक रेजिडेंशियल अगर किसी का स्टेटस हमने चेक किया है तो सर यहाँ पे दो बातें थी, एक था हमारा यहाँ पे बेसिक कंडीशन और एक था हमारा यहाँ पे एडिशनल कंडीशन। यही था ना, एक बेसिक कंडीशन और एक additional condition. Sir basic condition के अंदर 182 दिन था और 60 दिन वाली बात कही गई है जो कि हमने देखा। सर एडिशनल कंडीशन में भी दो बातें हैं, एक है आपका टू टाइम रेजिडेंट और एक है 730। रफली मैं बताते जा रहा हूं, आपने तो देख ही रखा है। तो huf के लिए ये वाला जो है ना आपका, huf के लिए ये वाला कंडीशन जो है ये नहीं अप्लाई होता। huf के लिए ये है ही नहीं। huf के लिए हम ये वाला तो देखते हैं लेकिन ये वाला नहीं देखेंगे। तो सर इसके लिए क्या देखना है, हम चेक करेंगे इसका बिजनेस।
इसका बिजनेस का कंट्रोल कहां से है, हम ये चेक करेंगे। यानी जो बेसिक कंडीशन में 60 दिन और 160, क्योंकि कितने सारे मेंबर है देखो किस किस का देखेंगे हम, है ना। तो 60 दिन वाला जो बात था ना और एक सौ बयासी, वन एटी टू दिन वाला बात, वो हम huf के केस में नहीं चेक करेंगे। तो huf के केस, केस में चेक करेंगे बिजनेस का, कि अगर बिजनेस का कोई भी डिसीजन, बिजनेस हो सकता है दो तरीके हो सकते हैं, बिजनेस है हमारा इंडिया में लेकिन ये कंट्रोल हो रहा है आउटसाइड इंडिया। मैं फॉर एग्जांपल ले लेता हूं, मैं एग्जांपल ले रहा हूं, जैसे मान लेते हैं कि कुछ ऐसी कंपनी है इंडिया के अंदर लेकिन सारे फैसले लिए जाते हैं उसके बाहर से। सर ऐसी कौन सी कंपनी है? मान लो कोई भी आप फॉरेन कंपनी ले लो, जैसे मैकडोनल्ड ले लो या केएफसी ले लो या कोई भी कंपनी ले लो, है तो इंडिया में, लेकिन उसके सारे, जैसे कि आप जैसे किसी मैं बात कर लूं नाइकी, इसके अंदर कोई जो भी बाहर के ब्रांड है, यहाँ पे जाओगे तो बोलोगे अभी कलेक्शन आया नहीं है। या आप मोबाइल फ़ोन ही ले लो, ओप्पो का मोबाइल फ़ोन ले लो, पहले कहाँ लॉन्च होता है? बाहर, फिर आता है कहाँ पे? इंडिया में, या दोनों साथ में ही करें। अगर बाहर का जो इसका पेरेंट कंपनी है वो मना कर दे कि इंडिया में नहीं होगा तो नहीं हो सकता। ये तो था कंपनी, लेकिन huf में भी ऐसे होता है। तो इसके जितने भी डिसीजंस हैं, इसके अगर सारे decision, all decision, all decision अगर आउटसाइड इंडिया हुआ तो, तो भैया आप नॉन रेजिडेंट बन गए। मतलब आपका बिजनेस भले इंडिया में है लेकिन आप डिसीजन कहां ले रहे हो सारा इंडिया से, तो आप तो नॉन रेजिडेंट हो। डिसीजन का मतलब है सर, डिसीजन का मतलब है मेजर डिसीजन के huf के अंदर जो हमने बिजनेस का नाम क्या होगा, प्रोडक्ट लाइनअप क्या होगा, मतलब मेजर डिसीजन। इसको बोला जाता है business setup in India but control outside India. Setup तो इंडिया में है भैया, लेकिन कंट्रोल कहां से हो रहा है, इसको बोला जाता है। अगर सारे डिसीजन बाहर से लिए जा रहे हैं तो इसको फॉरेनर बोल, फॉरेनर बोलते हैं, जैसे सारा, तो हम इसे इंडिया की इनकम ही नहीं मानेंगे, उसके लिए इसका टैक्स ट्रीटमेंट अलग है। हमें तो ये तय करना है कि ये huf है या फिर नहीं है। अगर एक भी डिसीजन भारत में लिया जा रहा है, एक भी डिसीजन, तो हम इसको बोलेंगे तुम बन गए आर, यानी तुम रेजिडेंट तो हो गए। जैसे यहां पे क्या था सर, एक सौ बयासी, ये चेक करो, लेकिन कोई भी फैसला भारत में लिया गया, भारत के अंदर लिया गया, तो क्या मान लेंगे, तुम बन गए रेजिडेंट। पहली कंडीशन। अगर सारे के सारे फैसले भारत से बाहर लिए जा रहे हैं तो आप नॉन रेजिडेंट हो गए, ठीक है ना। अगर सारे फैसले ही भारत में लिए जा रहे हैं, सारे डिसीजन ही इंडिया में लिया जा रहा है, तब तो आप रेजिडेंट ही हो।
अगर एक ले रहे हो तब भी भारत में रेजिडेंट बन जाओगे, सारे इंडिया में लोगे तब भी क्या माने जाओगे, सारे बाहर होंगे तब नॉन रेजिडेंट होगे। अगर आप बन जाते हो रेजिडेंट तो आपका चेक किया जाएगा एडिशनल कंडीशन। तो सर एडिशनल कंडीशन इन सभी का चेक करेंगे? नहीं, सिर्फ एडिशनल कंडीशन कर्ता का चेक किया जाएगा कि अगर कर्ता एडिशनल कंडीशन दो बार रेजिडेंट हो जाता है और 730 दिन वाला कंडीशन कंप्लीट कर देता है तो इसका स्टेटस बन जाता है आरओआर। अगर सिर्फ ये करता है और ये नहीं कर पाता तो एनओआर, अगर ये ही नहीं करता तो एनआर। तो यानी इसके स्टेटस तो सर वही तीन है। फर्क कहां पे आया? फर्क आया सिर्फ और सिर्फ बेसिक कंडीशन में, फैसले के ऊपर। अगर फैसला भारत के अंदर लिया जाता है एक भी, तो भैया तुम रेजिडेंट हो गए, आप अगला चेक करेंगे। लेकिन अगला किसका चेक करना है? कर्ता का चेक करना है। कर्ता का क्या देखना है? दो बार रेजिडेंट होना चाहिए 10 सालों में और 730 दिन पिछले। अगर ये सब कंप्लीट करता है तो उसे हम बोल देंगे भैया आप रेजिडेंट ऑर्डिनरी रेजिडेंट हो। ये थ्योरी प्रोस्पेक्टिव से पूछा जाएगा। हमारा वैसे सारा का सारा सेक्शन जो है ना वो सिक्स के इर्द गिर्द घूमता है, तो ये हमारा सिक्स बी आ जाता है, सिक्स टू के अंदर आ जाता है, सिक्स वन में इंडिविजुअल आ जाता है, सिक्स टू के अंदर। और वैसे भी मैंने कहा सेक्शन पे आपको इतना फोकस्ड, मैं इसलिए कह रहा हूं अगर कोई बच्चा सेक्शन के साथ याद करता है बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप कंप्लीट सेक्शन के चक्कर में आप कॉन्सेप्ट छोड़ते जा रहे हो तो दिक्कत है। यानी दोनों चीजें कंप्लीट हो या तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो तो हो सकता है। तो किसी भी huf का रेजिडेंस कैसे डिटरमाइन होता है आपको समझ में आया? तो आपको बेसिक कंडीशन की जगह पे क्या आ जाता है, उसके डिसीजंस और एडिशनल कंडीशन बिल्कुल वैसा ही रहता है जैसा कि हमने इंडिविजुअल में सीखा, लेकिन एडिशनल कंडीशन किसका चेक होगा, कर्ता का होगा। क्लियर? तो चलिए मैं इसको लिख देता हूं कि huf का हम residential status निकालेंगे तो अगेन इसके ऊपर आपको प्रैक्टिकल देखने को मिलेगा नहीं क्योंकि एग्जाम में बहुत रेयर पूछा जाता है। बुक्स मार्केट में आ गई, आप बुक्स ले लो। सर पहला पॉइंट, बेसिक कंडीशन तो है नहीं, बिजनेस कंट्रोल, बिजनेस कंट्रोल इसके बाद एडिशनल कंडीशन, ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पे दो बातें हो सकती है सर। कंट्रोल बिजनेस की बात करें तो दो बातें, तीन बातें हैं बेसिकली, ठीक है। या तो फुल कंट्रोल होगा इंडिया से, या होगा पार्टली कंट्रोल इंडिया से, या होगा नॉट कंट्रोल या control from outside India, fully control from outside India. देखिए तीन बातें हैं ये सर। इन दोनों केसेस के अंदर वो क्या माना जाएगा बताओ? इन दोनों केसेस के अंदर वो क्या माना जाएगा? रेजिडेंट। मैं आर लिख रहा हूँ कंप्लीटली। बाकी अगर ये वाला कंडीशन हुआ तो समझ में आई बात आपको, जो मैंने समझाया बातें बस उसको मैं एक बार लिख दे रहा हूँ ताकि आपको एग्जाम टाइम पे एक बार याद करने में इजीली हो। बाकी आपको नोट्स में भी मिल जाएगा, बुक में भी गिवन होगा। एडिशनल हम जब भी चेक करेंगे तो एडिशनल कंडीशन किसके लिए करेंगे? फॉर ओनली कर्ता। सिर्फ ये चेक होगा सर कर्ता के लिए। सर कर्ता के लिए जब आप चेक करोगे तो क्या चेक करोगे कर्ता के लिए? अगेन दो चीजें हैं। Additional condition number one, number one और एडिशनल कंडीशन नंबर टू, नंबर टू, एक है एडिशनल कंडीशन नंबर वन, एक है additional condition number two. Sir additional condition number one क्या है? एडिशनल कंडीशन नंबर वन है two time resident out of ten year, या आउट ऑफ कह दो लास्ट टेन ईयर। लास्ट कह रहा हूं सिंपल में प्रीसीडिंग होता है वैसे, लास्ट टेन ईयर। सर यहां पे, यहां पे seven thirty days in last कितने साल? सेवन ईयर। ये है जी हमारा एडिशनल कंडीशन। ये huf का residential status हो जाता है हमारा खत्म। प्रैक्टिकल क्वेश्चन बहुत रेयर पूछे जाते हैं और अगर पूछे भी जाएंगे तो आप इजीली बता दोगे। एक क्वेश्चन है वैसे बुक में, अभी देख लेंगे आप। क्लियर है आपको? कोई दिक्कत? तो चलो।